जब आपको प्रेगनेंसी हो जाती है, जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हो, तो प्रेगनेंसी के लक्ष्य लक्षण कब से आपको दिखाई देने लगते हैं, कब से आपको ये समझ में आने लगता है कि अब आपको प्रेगनेंसी हो चुकी है। हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, केवल आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और फ्रेंड्स बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जैसे भी जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही है, आप फर्टिलिटी से शिकार हैं, तो मेरे चैनल पे वीडियोस हैं, उन वीडियोस को देखिए। हर एक जो है टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाए गए हैं और आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी परेशानी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा। सबसे पहले जानते हैं फ्रेंड्स कि आपको प्रेगनेंसी के लक्षण कब से दिखाई देने लगते हैं। तो देखो डियर, जब आप रिलेशन बना लेते हो, जब आपका ओवुलेशन हो जाता है, तो यहाँ पे होता है उसकी कुछ प्रोसेस होती है। जैसे कि अगर आपका नॉर्मल पीरियड का साइकिल है, अट्ठाईस दिन और तीस दिन का साइकिल है, तो उसमें आपको क्या होगा कि अट्ठाईस दिन तीस दिन के पीरियड की साइकिल में चौदहवें दिन सोलहवें दिन आपका ओवुलेशन का डेट होता है। ओवुलेशन उस दिन उस समय आपका होता है। तो उसके या तो पहले आपको रिलेशन बनाना पड़ेगा या फिर उस दिन बनाना पड़ेगा, क्योंकि जो अंडे की सेल्फ लाइफ होती है केवल बारह घंटे ही होती है और आपके पार्टनर की जो इसमें जो स्पर्म है उसकी सेल्फ लाइफ बारह कम से कम आपको चार से पाँच दिन उसकी सेल्फ लाइफ होती है। और चार से पाँच दिन आपकी बॉडी में जीवित रहता है, बिल्कुल वो जीवित रहता है, उसका उसके अंदर जान प्राण रहते हैं कि उसके अंदर इतनी ताकत रहती है कि आपके अंडे को फर्टिलाइज कर पाए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको समझना इस बात को है कि जब आप रिलेशन बनाते हो तो रिलेशन आप कब बनाते हो, या तो आप अंडे जब अंडा निकलने वाला है उसके एक से दो दिन पहले बनाते हो, या फिर उस दिन बनाते हो, या फिर उसके एक दिन बाद बनाते हो, ऐसे आप कॉन्टेक्ट बनाते होगे। तो रिलेशन बनाने के कम से कम दस से बारह दिन बाद ही आपको प्रेगनेंसी की प्रोसेस शुरू होती है, उसकी तैयारी शुरू होती है। और जब आपका ओवुलेशन हो जाता है, अंडा और स्पर्म मिल जाता है, तो जब अंडा और स्पर्म दोनों मिल जाते हैं, दोनों की फर्टिलाइजेशन हो जाती है, तो यहाँ पे होता क्या है कि जब अंडा स्पर्म मिलते हैं तो उसके कम से कम पाँच से छह दिन के बाद अंडा जो है, अभी तो अंडा आपके फैलोपियन ट्यूब में रहता है और फैलोपियन ट्यूब में वो कई सेल्स में डिवाइड होता है, डिवाइड होकर एक ब्लास्टोसिस्ट बनाता है, ब्लास्टोसिस्ट बना के वो वहां से चलता है। तो उसको वहां से चलने में और आपके बच्चेदानी में आने में आते आते कम से कम उसको चार से पाँच दिन अमूमन लग जाते हैं। नॉर्मली तो पाँच से छह दिन बिल्कुल लग ही लग ही जाते हैं। किसी महिला को अगर जो है बहुत जल्दी होगा तो तो भी चार दिन पाँच दिन लगते ही लगते हैं, चार दिन तो लगते ही लगते हैं एटलीस्ट। उसके बाद नॉर्मली छः दिन, पाँच से छः दिन बिल्कुल लग जाते हैं। तो यहाँ पे आपके वो यूट्रस की दीवार में धंसने के लिए आता है। तो जब वो यूट्रस की दीवार में धंसने के लिए आता है तो आते आते धंसने लग नहीं लग जाता है, जब वो वहां पे आता है तो आपके हार्मोन के द्वारा उसको धसाने के लिए तैयारी पहले से होती है। तैयारी ये होती है कि आपके यूट्रस में, आपके बच्चेदानी में एक एंडोमेट्रियम की दीवार तैयार होती है, वहां पे उसको चिपकाया जाता है, धसाया जाता है। तो उसको चिपकाया जाता है तो आपकी बॉडी में इम्प्लांटेशन के लक्षण समझ में आने लगते हैं, प्रेगनेंसी के लक्षण भी दिखाई देने लगते हैं। क्योंकि जो ही धसता है, जो ही आपके अंदर वो इम्प्लांट होता है, इम्प्लांट का मतलब होता है धसना, धसाना, तो जो ही वो धसता है तो जो धसने के बाद आप जो आपका यूट्रस है, जो बच्चेदानी है, वहां पे एक प्लेसेंटा का निर्माण हो जाता है। प्लेसेंटा का निर्माण होने की वजह से आपके अंदर एच सी जी हार्मोन भी बनने लगते हैं, जो कि एच सी जी हार्मोन बनते हैं तो ही आपको प्रेगनेंसी के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। तो जब एच सी जी हार्मोन बनने लगते हैं तो वहां पे होता क्या है कि सबसे पहले आपको जब बच्चा धसेगा तो ही आपको लक्षण दिखाई देने लगते हैं। हल्का फुल्का आपको क्रैम्पिंग होने लगेगी, हल्की सी माइल्ड सी आपको पेट के निचले यानी कि नाभि के नीचे हिस्से में हल्का फुल्का आपको पेन होने लगेगा। उसके बाद आपको ब्राउन सा डिस्चार्ज आने लगेगा। ये ब्राउन डिस्चार्ज आपको बिल्कुल माइल्ड सा दो तीन ड्रॉप होगा, बहुत ज्यादा नहीं होगा। ये डिस्चार्ज आपको आने लगेगा। ये ब्राउन हो सकता है, पिंकिश हो सकता है, ऐसा आपको डिस्चार्ज आने लगेगा। तो समझो कि आपका इम्प्लांटेशन हो रहा है। और ये कोई जरूरी नहीं है डियर कि आपको इम्प्लांटेशन के लक्षण दिखाई दे ही। हो सकता है कि आपको डायरेक्ट प्रेगनेंसी के लक्षण दे दिखाई दे, हो सकता है कि आपको इम्प्लांटेशन के लक्षण ना दिखाई दे, प्रेगनेंसी के लक्षण दिखाई दे। तो उसमें क्या होगा कि जब प्रेगनेंसी के लक्षण दिखाई देने लगेंगे तो उसमें होगा कि आपकी जो ब्रेस्ट है, ब्रेस्ट के निप्पल वाला जो एरिया है ना, वो उस एरिया में ना आपको डार्कनेस नजर आने लगेगी। जो पहले आपको जो आपका निप्पल था वैसा आपको नहीं दिखाई देगा। जब उस पर गौर करोगे, ध्यान दोगे तो ऑटोमेटिक आपको समझ में आने लगेगा कि वहां पे बिल्कुल डार्कनेस डार्कनेस नजर आ रही है और वहां की नसें बिल्कुल खिंची खिंची और नीली नीली और उभरी उभरी नजर आने लगेगी, जो कि पीरियड में बिल्कुल नहीं आती हैं। पीरियड में केवल आपके ब्रेस्ट में दर्द होते हैं और सारे चीज नहीं होते हैं। उसके साथ साथ आपके अंदर आपका फीवर भी आपको महसूस होने लगेगा, क्योंकि इसमें आपका बेसल बॉडी का टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। जब बेसल बॉडी टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाता है तो आपको हल्का फुल्का जो है फीवर जैसा महसूस होने लगता है। उसके साथ साथ फ्रेंड्स आपको थकान, आपको ऐसा महसूस होगा कि अंदर से आपको वीकनेस फील हो रहा है, थकान फील हो रहा है, थकान आपको महसूस होने लगेंगे, वीकनेस आपको बिल्कुल आने लगेगी, वीकनेस वीकनेस फील होने लगेंगे। क्योंकि इस समय क्या होता है कि आपकी बॉडी में जो ब्लड का फ्लो है काफी बढ़ जाते हैं और ब्लड की फ्लो बढ़ने की वजह से जो आपके पास ब्लड होना चाहिए उतनी मात्रा में आपको ब्लड नहीं मिल पाते हैं। सारा चीज आपके शिशु के पास चला जाता है, जिससे कि आपको वीकनेस फील होने लगते हैं, कमजोरी होने लगती है, जिस वजह से आपको थकान भी महसूस होने लगते हैं।
इसके साथ फ्रेंड्स आपके यूरिन की फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है। आपको ऐसा महसूस होगा कि मुझे बार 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 यूरिन जाने का इच्छा हो रहा है, बार बार मेरी यूरिन की जो फ्रिक्वेंसी है, यूरिन करने का जो समय है वो घट गया है, कम हो गया है और यूरिन जो है मेरा बढ़ गया है। पहले मैं तीन से चार पांच बार यूरिन करती थी, लेकिन अब मैं दस बारह बार यूरिन कर रही हूँ। ये ऑटोमेटिक आपको समझ में आने लगेगा। तो ऐसा समझ में आ रहा है तो समझो कि आपको प्रेगनेंसी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हो चुकी है। ये फ्रेंड्स यहाँ पे जब आपका जब आप रिलेशन बना लेते हैं तो रिलेशन बनाने के कम से कम दस से बारह दिन के बाद आपको लक्षण महसूस होंगे। और जो आपका ओवुलेशन हुआ है, ओवुलेशन के कम से कम छह से सात दिन के बाद आपको छह दिन के बाद आपको लक्षण महसूस होने लगेंगे। जो आपके पीरियड आए हैं, जो इस वाला पीरियड आया है, इसके कम से कम बीस से पच्चीस दिन के बाद आपको लक्षण महसूस होंगे। इक्कीस दिन में भी दिखाई देने लगेंगे लक्षण, कितनी महिलाओं का इम्प्लांटेशन का दिखने लगता है। और जो पीरियड आने वाले हैं उसके एक हफ्ते पहले आपको प्रेगनेंसी के लक्षण दिखने लगेंगे। एक हफ्ते पहले, पांच दिन पहले, आठ दिन पहले, सात दिन पहले दिखने, यानी कि एटलीस्ट आपको एक हफ्ते पहले ही दिखाई देने लगेंगे। तो ये तो आपको समझ में आ गया। एक चीज यहाँ पे और नोटिस करने हैं कि जो जो प्रेगनेंसी के लक्षण है, इसमें से कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जो कि अगर आपको आपका हार्मोन डिसबैलेंस हो गए, अगर आपको पी एम एस की समस्या होने लगेगी, आपका खान पान बिल्कुल सही नहीं रहेगा, तो उसमें भी दिखाई देने लगते हैं। तो आपको जब आपका पीरियड मिस हो जाता है उसके कम से कम छः से सात दिन बाद आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करने चाहिए। और जब प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव दिखाता है तो आपको समझना चाहिए कि मुझे प्रेगनेंसी हो चुकी है। अगर ये निगेटिव दिखा रहा है तो थोड़ा सा और वेट करिए, तीन दिन के बाद, चार दिन के बाद एक बार और प्रेगनेंसी टेस्ट करिए। क्योंकि होता क्या है कि इसमें आपके बॉडी में एच सी जी का हार्मोन पूरा भरपूर मात्रा में बनना चाहिए। अगर ये कम बनेगा तो आपको फैंट लाइन दिखाई देगा या फिर निगेटिव दिखा देगा। अगर आपको एक लाइन गाढ़ा एक लाइन हल्का दिख रहा है तो आपको समझना समझना है कि मुझे प्रेगनेंसी हुई है और अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। डॉक्टर आगे का एडवाइस आपको कर देगी और देगी। I hope friends कि ये वीडियो आपके काम का होगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब की सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching, bye bye, take.